नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, दिसंबर में एनटीपीसी railway group D का परीक्षा प्रस्तावित है, तो हो सकता है ये परीक्षा दोस्तों दिसंबर तक आपकी कंप्लीट करा ली जाए या कि दिसंबर से आपके पेपर स्टार्ट हो सकते हैं। तो कोशिश यहाँ ये करेंगे दोस्तों, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उनमें किस तरह के क्वेश्चन जीएस और science से बने थे उनको हम कवर करने की कोशिश यहाँ पर करेंगे। तो चलिए समझते हैं पहला क्वेश्चन। यहाँ जितने भी क्वेश्चन दोस्तों इस सेट में बने होंगे, ये पेपर आप देख ही रहे होंगे, अट्ठाईस तीन दो हज़ार सोलह का शिफ्ट वन में ये आयोजित हुआ था, ये पेपर है। तो जितने क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे पच्चीस, तीस, चालीस, पैंतालीस, जितने भी क्वेश्चन बनेंगे उतने क्वेश्चनों को हम कवर करने की यहाँ से कोशिश करेंगे। यहाँ जीएस और मैथ को हम नहीं ले रहे हैं अभी। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। भारत में कार्यकारी प्रमुख किसे माना जाता है? तो भारत में कार्यकारी प्रमुख जो माना जाता है दोस्तों, वो माना जाता है प्रधानमंत्री, क्योंकि प्रधानमंत्री के पास ही अधिक राइट्स होते हैं संसद को लेकर के। राष्ट्रपति, देखिए क्वेश्चन को समझिए, कार्यकारी प्रमुख की बात कर रहा है, प्रमुख की बात करता तो राष्ट्रपति हो जाता, ठीक है। तो क्वेश्चन का भाव आप समझिएगा। क्वेश्चन नंबर टू, कोणार्क मंदिर निर्माण किसने कराया था? तो ये कराया था दोस्तों नरसिंहदेव, नरसिंहदेव प्रथम ने कराया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है? यानी कि ताजमहल आपको पता है मुमताज़ की याद में बना हुआ है, यानी कि मुमताज़ की कब्र उसके अंदर है ना, बीवी का मकबरा भी है। तो इनमें से हमें बताना है कि कौन सा आंसर सही होगा। तो चार मीनार दोस्तों जो है ये नहीं है, ठीक है, किसी भी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है। बाकी ये तीनों, एतमादुद्दौला भी है, बीवी का मकबरा और ताजमहल भी है। क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं, सम्राट अशोक किसके उत्तरदायी थे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों जी, किसके उत्तरदायी थे? बिंदुसार के। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है? तो बताना है दोस्तों कोशिकीय जीव इनमें से कौन सा है। तो प्रोटोजोआ जो है एक कोशिकीय जीव का उदाहरण होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स समझते हैं, पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था? तो पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। तो देख रहे होंगे आप क्वेश्चन अच्छे लेवल के पूछे गए हैं science और जीके से भी, यानी कि ना तो बहुत हार्ड है और ना ज़्यादा ईजी है, अच्छे क्वेश्चन इन्हें आप कह सकते हो। क्वेश्चन नंबर सेवन समझते हैं, भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन कब किया गया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, तो ये किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, कुचिपुड़ी नृत्य शैली का प्रारंभ भारत के किस भाग से हुआ है? तो ये हुआ है दोस्तों आंध्र प्रदेश से हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन समझते हैं, किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? तो किस नदी को कहा जाता है दोस्तों? दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, थर्मोस्कोप का आविष्कार, थर्मोस्कोप का आविष्कारक किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है दोस्तों? ये गैलीलियो गैलीली को माना जाता है, गैलीलियो गैलीली को। क्वेश्चन नंबर इलेवन समझते हैं, महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था? तो महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था दोस्तों चेतक। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को समझते हैं। कर्णम मल्लेश्वरी किस खेल से संबंधित? तो ये संबंधित है दोस्तों भार उठाने से, यानी कि वेट लिफ्टिंग, भारोत्तोलन से संबंधित है। Question number twelve. Question number thirteen समझते हैं। रॉलेट एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो रॉलेट एक्ट पारित किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ उन्नीस में। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं फोर्टीन। हमारे चंद्रमा का चक्कर लगाने वाला पहला उपग्रह कौन सा था? हमारे चंद्रमा का चक्कर लगाने वाला पहला उपग्रह कौन सा था? तो था दोस्तों लूना टेन। क्या था? लूना टेन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस बॉक्सर को द रियल डील उपनाम से भी जाना जाता है? तो किसे जाना जाता है दोस्तों ये? ये है दोस्तों इवेंडर हेलीफील्ड। ये थोड़ा सा आपको ब्लर होगा, मतलब थोड़ा सा कम दिख रहा है क्योंकि ये पिक्चर लेने में थोड़ा सा गड़बड़ हो गई, क्वेश्चन को छांट के अलग निकालने में थोड़ी सी दिक्कत इस तरह की आ जाती है, तो आपको एडजस्ट करना पड़ेगा थो, दोस्तों थोड़ा सा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन समझते हैं। कौन सी दो टीमों ने पहला आधिकारिक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेला था? तो पहला पूछ रहा है दोस्तों, तो किसने खेला था? इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज के बीच में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेला गया था पहला। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पाकिस्तान में थार रेगिस्तान से जुड़े रेगिस्तान को क्या कहते हैं? पा, पाकिस्तान में थार रेगिस्तान से जुड़े रेगिस्तान को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं दोस्तों इसे? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर हो जाएगा बोलिस्तान। क्या कहते हैं? बोलिस्तान। क्वेश्चन नंबर एट्टीन को समझते हैं। प्राचीन काल के जानवर, पौधों एवं अन्य जीवों के संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन को क्या कहते हैं? यानी कि उनके अध्ययन का विज्ञान क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है दोस्तों? जीवाश्म विज्ञान कहलाता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को समझते हैं। निम्नलिखित में से किसे मार्स गैस कहते हैं? तो मार्स गैस किसे कहते हैं दोस्तों? मीथेन गैस को ही मार्स गैस कहते हैं। ब्रिक्स में बी का क्या मतलब है? यानी कि जो ब्रिक्स देश संगठन है दोस्तों, ये पांच देशों का, तो इसमें बी का क्या मतलब है? ठीक है, तो बताना दोस्तों बी का मतलब है ब्राजील से। किससे? ब्राजील से है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस को समझते हैं। साइप्रस की राजधानी क्या है? तो साइप्रस एक देश है, इसकी राजधानी हमें बतानी है क्या है, तो इसकी है निकोसिया। क्वेश्चन नंबर समझते हैं दोस्तों ट्वेंटी टू, पृथ्वी का आकार कैसा है? तो पृथ्वी का आकार कैसा है दोस्तों? चपटा या गोल कह सकते हैं, चपटा या गोल। Question number twenty three, Aruna Asaf Ali कहाँ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ध्वज फहराने के लिए याद किया जाता है? तो कहाँ याद किया जाता है दोस्तों इनके लिए? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। अगला क्वेश्चन, मृणालिनी साराभाई का हाल ही में निधन हो गया, ये उस टाइप ये करंट का क्वेश्चन है। वे कौन थी? तो कौन थी दोस्तों ये? क्वेश्चन नंबर इसका हो जाएगा शास्त्रीय नृत्यांगना थी, शास्त्रीय नृत्यांगना। वास्को डी गामा भारत कब आया? तो ये आपको कॉमन क्वेश्चन है, वो चौदह सौ अट्ठानवे में भारत आया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, मंगल ग्रह कितने चंद्रमा यानी कि मंगल ग्रह के कितने चंद्रमा है? तो कितने चंद्रमा है दोस्तों? दो। क्या हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स का बी, यानी कि मंगल ग्रह के दो चंद्रमा उपग्रह हैं, यानी कि ये कह सकते हो आप। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, दो हज़ार चौदह में लोकसभा का चुनाव हुआ था, यानी कि डैश में आपको बताना है कि कौन सा चुनाव था, वो सोलहवां था, उन्नीसवां था, चौदहवां था या फिर कौन सा था। तो ये सोलहवां लोकसभा चुनाव था दो हज़ार चौदह वाला। क्वेश्चन नंबर समझते हैं दोस्तों अट्ठाईस को, दावला का स्वर्ण मंदिर कहाँ पर पाया जा सकता है? तो दावला का स्वर्ण मंदिर कहाँ पर पाया जाता है दोस्तों? इसका हो जाएगा सही आंसर श्रीलंका। क्वेश्चन नंबर अगला समझते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं, बौद्ध गुफाओं के लिए प्रसिद्ध कार्ले किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों महाराष्ट्र में। कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत की आज़ादी की लड़ाई के दौरान करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो ये दिया था दोस्तों महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन समझते हैं थर्टी वन, हमारी आंखों में लेंस का काम क्या होता है? तो हमारी आंखों में जो लेंस का काम होता है दोस्तों, आंख की फोकस दूरी को बदलना होता है। ठीक है, थर्टी वन का हो जाएगा सी। सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो सबसे छोटा महाद्वीप है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, हैकर से क्या तात्पर्य है? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को समझते हैं, हैकर से क्या तात्पर्य है? तो हैकर से तात्पर्य वह व्यक्ति जो डेटा तक अनाधिकृत पहुंच प्राप्त करने के लिए कंप्यूटर का उपयोग करता है। तो थर्टी थ्री का जो हो जाएगा बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन समझते हैं, विश्व क्षय रोग यानी कि विश्व टीबी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये कब मनाया जाता है दोस्तों? चौबीस मार्च को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को समझते हैं, किसी तत्व का परमाणु भार ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ उस तत्व का परमाणु भार की तुलना की जाती है? तो किसकी की जाती है दोस्तों? हाइड्रोजन की की जाती है। तो यहाँ से हमने दोस्तों देखे थर्टी फाइव क्वेश्चन। आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं अगर आप N T P C group D की तैयारी कर रहे हैं तो इस तरह की सीरीज आपको पसंद आई या फिर नहीं। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।